Ukraine के राष्ट्रपति Volodymyr Zelensky लगातार ऐसी हरकतें कर रहे हैं जो PM modi की मेहनत पर पानी फेर देती हैं। पिछले कुछ महीनों में PM modi तीन बार Zelensky से मिल चुके हैं, मगर हर बार Zelensky ने भारत को धोखा दिया है। इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ है। अमेरिका में हो रही संयुक्त राष्ट्र महासभा की बैठक में Zelensky PM modi से मिले। जंग खत्म करने के लिए PM modi की हां में हां मिलाते रहे, मगर PM modi के साथ मीटिंग खत्म करते ही एक ऐसी जगह पर पहुंच गए जो आपको हैरान कर देगी। Zelensky की ये मुस्कुराहट आपको गुस्सा दिला देगी। वैसे Zelensky की ये तस्वीर देख अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप भी बहुत ज्यादा भड़क गए हैं। ट्रंप ने Zelensky पर ऐसा बयान दिया है जिसका समर्थन आप भी करेंगे। ये बयान आपको सुनवाएंगे, लेकिन सबसे पहले ये देखिए कि Zelensky PM modi से मिलने के बाद कहां पहुंचे हैं। दरअसल शांति की बातें करने वाले Zelensky रूस पर हमला करने के लिए बम और बारूद के गोलों पर ऑटोग्राफ ले रहे हैं। Zelensky अमेरिका के पेंसिल्वेनिया में हथियारों की एक फैक्ट्री में पहुंचे हैं। इस फैक्ट्री में यूक्रेन के लिए खतरनाक हथियार बनाए जा रहे हैं। पेंसिल्वेनिया के गवर्नर जॉश शापिरो ने मुंह दिखाई के लिए कुछ बारूदी गोलों पर ऑटोग्राफ कर दिए और रूस पर दागने के लिए Zelensky को दे दिए। ये सीधे सीधे भारत के शांति प्रयासों को कमजोर करने वाली हरकत है। मगर इस तस्वीर ने भारत के अलावा डोनाल्ड ट्रंप को भी भड़का दिया है। डोनाल्ड ट्रंप Zelensky को एक शातिर व्यक्ति बोलते हैं। डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि Zelensky धरती पर वो इकलौते salesman हैं जो जब भी अमेरिका आते हैं हर बार साठ बिलियन डॉलर लेकर चले जाते हैं। ट्रंप ने कहा कि Zelensky चाहते हैं कि मैं कभी भी राष्ट्रपति ना बन पाऊं। वो कमला हैरिस को ही राष्ट्रपति देखना चाहते हैं, क्योंकि कमला हैरिस यूक्रेन को पैसा और हथियार दोनों दे रही हैं। ट्रंप ने कहा कि अगर मैं राष्ट्रपति बन गया तो सीधे Zelensky को बुलाऊंगा और पुतिन के सामने बैठा दूंगा। मैं Zelensky से बोलूंगा कि जंग खत्म करो। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि Zelensky मुझे कट्टर बोलते हैं, लेकिन मेरे जैसा कट्टर व्यक्ति ही जंग रुकवा सकता है। आइए आपको डोनाल्ड ट्रंप का बयान सुनवाते हैं।
I think Zelensky's the greatest salesman in history. Every time he comes into the country, he walks away with sixty billion dollars. Billion!